Welcome back मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे बच्चे, आप यूट्यूब देख रहे हो और आपके मैसेज काफ़ी पॉजिटिव हैं और काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे, और इस तरह से मैं तरह तरह की वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप देखो और सीखो और समझो। ठीक है, यहाँ पे देखते बच्चे कुछ एक वर्ड लिखा हूँ जो बहुत सारे बच्चे ने पूछे हैं क्वेश्चंस, और बहुत सारे बच्चे ने कुछ क्वेश्चन पूछा कि सर सी में क्या अंतर है, मैं अंतर नहीं कर पाता। तो पहले तुम अंतर देखो, समझो गौर से, फिर काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात मैं इसमें तुम्हें शेयर करूंगा, बताऊंगा। आज ये वीडियो है ये बहुत खास होने वाला है, देखने का प्रयास करो आप और सीखने का प्रयास करो। सबसे जानते हैं हम लोग अंतर क्या है, see look watch, ये बहुत सारे वर्ड हैं, see look glare stare gaze glance peruse eye behold, ये सारे वर्ड हैं। इस सब का एक सामान्य मीनिंग क्या होता है भाई? तो ये सारे वर्ड का एक सामान्य मीनिंग है देखना। ठीक है, बट कुछ ना कुछ तो अंतर रहा होगा, तभी तो एग्जाम पूछता है इसको। कैसे पूछता है? अब देखो पहले अंतर see look watch, ये तीन में अंतर समझो पहले। ये तीनों वर्ड बहुत कॉमन यूज होता होगा तुम्हारे मार्केट में, हमेशा तुम यूज करता होगा। सी, तुम रास्ते में चल रहे हो, किसी को देखा, देख लिया, सी कॉमन, भूल गए, देखा भूला, देखा भूला, सी आई सी यू, मैं तुम्हें देखा, याद नहीं रख रहा हूं। सी किया, देख लिया, आई सी you tomorrow, कल तुमसे मिलता हूं। सी का मतलब मिलना भी होता है, सी का मतलब देखना भी होता है। जैसे तुम बोलते हो सी, अगर सी का मतलब देखना और अगर सी में तुम लगा दो I N G तो हिंदी हो जाएगा मिलना। I am seeing you tonight, मैं तुमसे आज की रात मिल रहा हूं। तो सी का मतलब मिलना भी होता है बाबू, और सी मतलब देखना भी होता है। तो सी देखना, सी मिलना, आई सी you tomorrow, मैं तुमसे कल मिलता हूं। समझ में आ रहा है? तो इसको पूरे बच्चों को दिखाओ और तुम भी मजे लो और पूरे भारत को याद करा दो इंग्लिश होता क्या है वो सिखाओ। तो सी का मतलब देखना भी और मिलना भी। जैसे तुम दिल्ली आओगे मुझसे मिलोगे, I am seeing you tonight, I am seeing you today, मैं तुमसे कल मिलूंगा। राइट बच्चे? आगे देखो लुक, लुक का मतलब देखना नहीं, दिखाना। जैसे ये वीडियो तुमने दूसरे को दिखाया तो look at this video, look at me, look at him, look at your friend, come on, look at the board, look at the board, board पे देखो, देख रहे हो ना। अगला देखो वॉच, Watch क्या है भाई? तो Watch का मतलब होता है ऑब्जर्व करना, अपने सेंस ऑर्गन के माध्यम से किसी चीज को देखना Watch कहलाता है। वॉचमैन सुना है? गेट पे क्यों रहता है वॉचमैन? क्यों? क्योंकि हर चीज को ऑब्जर्व करता है। कोई व्यक्ति आए तुम्हारे दरवाजे पे खड़ा हो, फिर चला जाए, देखे चला जाए, तो क्या करना चाह रहा है? Watch कर रहा है। आप टीवी Watch करते हो, सीरियल Watch करते हो, क्यों? क्योंकि सीरियल टीवी में तुम टीवी देखा, कहीं और चले गए तो भूल गए आगे क्या होगा। तो हर चीज को जब हम ऑब्जर्व करते हैं, Watch करते हैं, मतलब हर चीज को हर एंगल से देखना, हर सेंस ऑर्गन लगा देना, आंख, कान, ध्यान किसी चीज पे लगा देते हैं तो उसको Watch कहते हैं। आप टीवी Watch करते हो, आप कोई मैसेज Watch करते हो, आप किसी व्यक्ति को Watch कर सकते हो। अगर मैं बोलूं I am watching you, इसका मतलब बेटा तुम अलर्ट हो जाना। I am watching you मतलब मैं तुम्हारे हर एक एक्टिविटी को देख रहा हूं, तुम कर क्या रहे हो, अभी तुम मुस्कुरा रहे हो, मैं देख रहा हूं, तो मैं तुम्हें Watch कर रहा हूं। तो Watch का मतलब चीजों को अच्छे तरीके से ऑब्जर्व करना, सेंस ऑर्गन लगा करके देखना, राइट। अगला वर्ड तुम्हारा मिलेगा ग्लेयर। सी समझ में आ गया? Look, ग्लेयर। ग्लेयर का मतलब होता आंखों में लालच। अब आंखों में लालच कैसा? जैसे मैं यहाँ पे अभी आऊं और रसगुल्ला खाऊं, और रसगुल्ला खाऊंगा तुम्हें मन करेगा खाने का? करेगा ना? तो खाने का मन करेगा तो जो तुम देख रहे हो तो लालच भरी आंखों से देखना, आंखों में लालच है, मतलब लालच का मतलब इच्छा है, तो ग्लेरिंग आईज है, तुम्हारी आंखों में अलग से चमक होगी। स्टेयर और गेज, इन दोनों का मतलब देखना, लेकिन घूरना, घूरना समझते हो? घूरना इज अ बैड सेंस। आप किसी को घूरते रहते हो, इतना तो समझ है तुम्हारी, घूरना इज अ बैड सेंस, नहीं घूरना चाहिए किसी को, ठीक है। तीन दोनों मतलब घूरना। हिंदी लिख लेना, मैं लिख नहीं पा रहा हूं, हिंदी तुम आराम से लिखना। Glance, Glance एक फ्रेज भी है, नहीं बोलते एट ए Glance पढ़ लो, तो एट ए Glance क्या, एक झलक में, एक झलक में पढ़ लो। मेरे सारे मटेरियल तुम एक झलक में पढ़ सकते हो, बहुत आसान होते हैं। अगला वर्ड है परयूज। परयूज बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। परयूज कई बार एग्जाम पूछा है। परयूज का मतलब Watch तो नहीं होता, लेकिन परयूज का मतलब होता है ध्यान से पढ़ना, ध्यान दे करके देखना, ध्यान से पढ़ना को परयूज कहते हैं। आई का मतलब ही देखने के अर्थ में होता है। और Behold, समझ लो बाबू, Behold का मतलब होता है प्यार भरी आंखों से देखना। जैसे मदर अपने चाइल्ड को Behold करती है, पति अपने पत्नी को, समझ गए, Behold करती है। तो Behold का मतलब प्यार भरी आंखों से देखना। खास बात क्या है वो ध्यान दो। खास बात है बच्चे कि इन सारे शब्दों के साथ एट का प्रयोग करना, प्रीपोजिशन। अब तुम्हें फिल इन दी ब्लैंक्स दे दिया, यहां पे बोलो लुक लिखा है तो एट लगाओगे ना, यहाँ पे स्टेयर लिखा है तो एट लगाओगे ना, तो सारे शब्दों के साथ क्या लगाना, एट लगाना। और हाँ मेरे प्यारे बच्चे, आप पूरे भारत में अंग्रेजी की क्रांति फैलाओ, क्योंकि सिर्फ तुम्हें नहीं सबकी आवश्यकता है। उन बच्चों को बताओ जो अंग्रेजी की तलाश कर रहा है, हर बच्चों को दिखाओ जो सीखना चाहता है, क्योंकि बिना अंग्रेजी के पर्सनालिटी इंप्रूव नहीं होगा बच्चे। अगर सिलेक्शन चाहिए, नौकरी चाहिए तो अंग्रेजी पढ़ना पड़ेगा, और मैं इस सफलता में तुम्हारे साथ हूं। Thank you very much and thanks for watching.